है अले स्टुटेंट्स लेट्शी दोख्षन सदोख्षन इस दो बैडिंग साइट ओफ टी आरेने विध् है मेरेने अड्एमीन असेट स्रेस्पेक्टिव डी आर पुचा गए पूचा गया है कि टी आरेने का जो binding site किसके लिए MRN के लिए एमिनो एसेड के लिए कौन सा होता है तों गिरम देखें यहां पर सब से वहले टीर निया श्रुक्जर अगर हम देखें टीर निया रने का यह फाइब प्राइम है और यहां पर अगर हम देखें यहां पर यहां पर डीएच्यू लूप है यो कौन स साइज सी लूप है और ये कौन सा है एंटि कोडोन लूप तो twins तो thee अरणे का अगर हम देखे mRNA के लिए जो बायंडिंग सइट ऑप कौन सा है ये अंटि कोडोन लूप यहाँ पर अगर हम देखे ये जो है ये mRNA जो होगा mRNA से बायंड किसे करता है यह जो anti-codone जो है यहां से अगर हम देखे इसके complement यह जो codon यहाँ पे होंगे codon के complement anti-codone है और यहाँ पर hydrogen bond सा ऐसे पॉर्म होगा क्योंकि हम पता है कि यह nitrogenous base जो होगे उँगे उगे बीच में कौन सा hydrogen bond फॉर्म होगा तो अगर हम देखे यहाँ पर mRNA के लिए binding site मैं कॉनसा anti-codone वाला और यहाँ पर amino acid जो होता है वह यहाँ पर acceptor arm जो है यह वाला यह 3' उ है यह जो और अब enjoyednezष करता है अगर हम देखे यह वाला जो है यहाँ पर यह 3' ends जो है यह किसके लिए यह amino acid के लिए तो अगर हम देखे यहाँ यहाँ तो यह जो होता है यह mRNA से जो है, dhum loop के साथ नहीं होता, mRNA से anticoidam loop के साथ करता है, और इस जो 3 prime end है, यहाँ पर क्या होता है, cca, cca, यह होता है यहाँ पर, तो अगर हम देखें यहाँ पर, यह amino acid के लिए तो स़ही दिया हुआ है, लेकिन यहां पे इसके लिए गलत दिया हुआ है mRNA with CCAN and amino acid with anticodon loop ये तो गलत दिया है, उलटा दिया है यहां पे mRNA with anticodon loop and amino acid with DHU loop गलत दिया, DHU loop के सब तो नहीं करता है mRNA with anticodon loop amino acid with CCAN ये correct दिया हुआ है, mRNA का anticodon loop के साथ, and यहां पे amino acid जो है वो CCA and जो 3' अपय है उसके साथ so correct answer would be this fourth one that is D hope you understood the question thank you and all the best